आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ 5 पेसा एप के बारे में 5 पेसा एप से आप रेफ़र एंड अरण करकर पेसे कैसे कमाएंगे और पेसे कमाने के बाद कैसे विड्रोल करेंगे अपने बिंग अकाउंट में दोस्तो 5 पेसा एप का अगर आप यूज करते हैं रेफ़र करकर पेसे कमाने के लिए तो आप इस एप से डेली के 2000 से लेकर 5000 रुपे तक कमा सकते हैं रेफ़र करके क्योंकि इस एप में जब आप रेफ़र करेंगे तो सिर्फ आपको अपने फ्रेंड की अकाउंट ओपन कराना है और आपको रेफ़र का बेनिफिट मिल जाएगा भी नहीं करनी होती है सिर्फ हमें अपने फ्रेंड के पास लिंक सेर करना है और अपने फ्रेंड का अकाउंट ओपन कराना है और हमें रेफ़र का बेनिफिट मिल जाएगा 5 पेसा एप में आपको रेफर का benefit जबी मिल जाएगा जब आप ये एप अपने फ्रेंड के पास share करके अपने फ्रेंड का account ओपन करा देते हैं तो आपको रेफर का benefit मिल जाएगा तो इस वीडियो में मैं आपको इस एप के बारे में complete जानका इस देने वाला हूँ कैसे आप 5 पेसा एप में अपने डीमेड अकाउंट को open करेंगे कैसे आप refer and earn करकर पेसे कमाएंगे तो अगर आप 5 पेसा एप से refer and earn करकर पेसे कमाना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको डीमेड अकाउंट open करना है डीमेड अकाउंट ओपन करने के लिए आपके पास आपका अधार कार्ट, पेंट कार्ट और बिंग अकाउंट और अधार कार्ट से आपका मुबाई नमबर लिंक होना चाहिए उसके बात याप 5 पेसा एप पे अपना डीमेड अकाउंट ओपन कर पाएंगे अगर आप 5 पेसा एप में अपना डीमेड अकाउंट ओपन करना चाहते हैं तो मैंने आपको इस हैपका लिंक नीचे डिस्क्रिप्सन बॉक्स में दिया है जैसे ही आप वहाँ पर किलिक करेंगे आप इनकी वेब साइट पर रीडिरेट हो जाएंगे अब आपको स्क्रोल डाउन करकर नीचे आना है अकाउंट ओपन करने के लिए यहाँ पर आप एंटर करेंगे अपना मोबाई नमबर उसके बाद आपको किलिक करना है ओपन अकाउंट नाव पे आपके मोबाई नमबर पे एक ODP आईगी वो ODP आपको वहाँ से कोपी करने के बाद यहाँ पर एंटर करनी है और आपको किलिक करना है ओपन अकाउंट नाव पे यहाँ पर आपको एंटर करनी है अपनी email id email id एंटर करने के बाद नीचे आपको किलिक करना है continue पे अब आपकी email id पे एक odp आईगी वो odp आपको वहाँ से copy करने के बाद यहाँ पर एंटर करनी है नीचे आप किलिक करेंगे continue पे यहाँ पर आपको enter करना है अपना pen card number और नीचे आपको enter करनी है अपनी date of birth date of birth आप यहाँ पर वो enter करेंगे जो आपके pen card पर है और pen card number enter करने के बाद आपको verify पर किलिक करना है उसके बाद आप किलिक करेंगे process पर और यहाँ पर आप किलिक करेंगे continue पे यहाँ पर आपके सामने कुछ इस तरह का interface आएगा तो यहाँ पर आपको tick लगाना है और नीचे आपको किलिक कर देना है और यहाँ पर आप enter करेंगे अपने आधार कार्ट number उसके बाद आपको किलिक करना है next पे जो आपका आधार कार्ड है उस आधार कार्ड से जो मुबाई नमबर लिंक है उस मुबाई नमबर पे एक OTP आएगी वो OTP आपको वहाँ से कोपी करने के बाद यहाँ पर एंटर करनी है उसके बाद आपको किलिक करना है कंटीनिव पे यहाँ पर आप अलाओ पे किलिक कर दे अब हमें यहाँ पर अपना bank account को add करना है bank account add करने के लिए यहाँ पर आप enter करेंगे account number नीचे आपको enter करना है IFSC code account number IFSC code enter करने के बाद नीचे आपके सामने option आएगा verify का आप verify पे click करेंगे verify पे click करने के बाद नीचे आपके सामने option आता है process का आप यहाँ पर किलिक कर देंगे और यहाँ पर आपके सामने option आएगा personal details का तो यहाँ पर आपको अपनी personal details को fill करना है जैसे की for example यहाँ पर लिखा हुआ है gender आप male है female है वो आप यहाँ पर select कर लेंगे नीचे लिखा हुआ है marital status आपके यह पर शादी हो गई है यह फिर आप सिंगल है वह आप यहाँ पर select करेंगे नीचे आपको एंटर करना है अपना father name आप यहाँ पर enter करेंगे जो आपके pen card पर है नीचे आपको उपने father का middle name और last name एंटर करना है और नीचे है education तो आपको यहाँ पर अपनी education को select कर लेना है और नीचे है occupation आप ही अगर याप इक student है तो आप student यहाँ सी रेट करनेंगे यहाँ यहाँ पर लिखा हुआ है annual income चोह आप सामने option आता है कि आपको कितना experience यानी कितना साल का आपको experience है वह आप यहां पर select कर लेंगे नीचे आपके सामने option आता है माई network का तो आप my network में select कर सकते हैं नीचे आपके सामने option आएगा नौ मिनी का अगर आप नौ मिनी में किसी को add करना चाहते हैं तो आप yes पर click करेंगे और आपने no mini की details enter करेंगे और आप no mini में यहाँ पर add कर लेंगे अगर आप no mini में किसी को add करना नहीं चाहते हैं तो आप no पे click करेंगे no पे click करने के बाद आपको नीचे आना है यहाँ पर आपको tick लगाना है और यहाँ पर भी आपको tick लगा देना है और नीचे आपको क्लिक कर देना है प्रोसिस पे यहाँ पर आपके सामने ओप्सन आएगा सेल्फी का तो यहाँ पर अब आपको अपनी एक सेल्फी ले दी है तेके सेल्फी पे क्लिक करेंगे यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको अपनी सेलफी केप्चर करने के बाद सिंपल ही आपको यहाँ पर कंटीनियू पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपके सामने ओप्सन आता है सिगनीचर का तो यहाँ पर अब आप अपना सिगनीचर करेंगे या आप signature अपना ड्रोकर अगर कर सकते हैं इस तरह से या फिर आप अपना signature एक white and blank paper पे करने के बाद वो signature आप यहाँ पर upload भी कर सकते हैं signature upload करने के बाद simply आपको save and continue पे click करना है यहाँ पर आपके सामने next option आएगा तो यहाँ पर आपको simply process पे click करना है अब हमारा सामने next page आएगा यहाँ पर लिखा हुआ है e-sign अब हमें e-sign complete करना है तो e-sign करने के लिए आपको click करना है e-sign now पे और यहाँ पर आपको tick लगाना है और simply आपको submit पे click करना है और यहाँ पर आपको कुछ सिगन का wait करना है और आप यहाँ पर nsdl की website पर redirect हो जाएंगे यहाँ पर आपको tick लगाना है और नीचे आपको enter करने है आदहार card number उसके बाद आप click करेंगे send audio पे अब आपके उस mobile number पर OTP आएगी जो mobile number आपके आदहार card से link है वो OTP आपको वहाँ से copy करनी है यहाँ पर enter करनी है उसके बाद आप click करेंगे verify OTP पे और यहाँ पर अगर आप screen बर देखेंगे यहाँ पर जो हमारी account opening process थी वो 100% complete हो गई है अब आपको scroll down कर नीचे आना है और यहाँ पर लिखा हुआ है skip आप skip पर click करेंगे तो यहाँ पर लिखा बाँ चुका है kangurachew license और जो हमारी account opening process थी वो यहाँ पर complete हो गई है अब जैसी हमारा dmate account open हो जाएगा 24-18 गंटे के अंदर तो हमारी Gmail पे हमारा user ID and password हमें मिल जाएगा तो अब आपको wait करना है 24-48 गंटे का जैसी आपका dmate account 5 पेसा एप में successful open हो जाएगा उसके बाद आपकी Gmail पे आपका user ID and आपका password आपको मिल जाएगा फिर आपको आना है play store पे यहाँ पर आपको search करना है 5 पेसा तो यह एप आपके सामने आएगा आपको इस एपको अपने mobile phone में यहाँ से install कर लेना है बात करें इस एपकी reading की 4.2 इस एपकी reading है और 10 million पिलस इस एपके download है reading भी इस एपकी काफी अच्छी है और download भी इस एपके काफी ज़्यादा है तो हमें इस एपको अपने mobile phone में install करने के बाद open करना है एप open करने के बाद हमें यहाँ पर login करना है अपनी user ID से and अपने password से login करने के बाद हमारे सामने यहाँ पर कुछी सतरा का interface आता है तो अब बात करते हैं इस एप से हम refer and earn करकर पेसे कैसे कमाएंगे तो अगर आप 5 पेसा एप से refer and earn करकर पेसे कमाना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको अपने इस 5 पेसा एप को activate करना है इसे activate करने के लिए आप इस एप में minimum 20 रुपे की या फिर 15 रुपे की trade कर सकते हैं यानि किसी company के stock को buy कर लेंगे फिर sell कर देंगे फिर जो आपका amount रहेगा वो आपको उपने bank में फिर टो कर लेना है तो यह आपकी यहाँ पर first trade complete हो जाएगी और आप दीमेड account भी activate हो जाएगा अब बात करते हैं refer and earn करकर पेसे कैसे कमाएगे उसके लिए आपको click करना है user पे यहाँ पर click करने के बाद scroll down करकर नीचे आना है यहाँ पर आपके सामने option आता है refer and earn का आप यहाँ पर click कर देंगे यहाँ पर लिखा हुआ है अगर आप 5 पेसा एप को अपने फ्रेंड के पार सेर करते हैं जैसी आपका फ्रेंड आपका भेज़े विलिंग पर किलिक करके 5 पेसा एप में अपना डीमेड अकाउंट को सक्सेस्फुल ओपन कर लेता है तो आपको यहाँ पर एक रेफर के 200 रु अगर आप रेफर करकर पेसे कमाना चाहते हैं क्योंकि यहाँ पर आपको अपने फ्रेंड से ट्रेड भी कंपलीट नहीं करानी है यह 200 रुपे अकाउंट ओपनिंग के आपको मिलेंगे 48 घंटे के अंदर और यह पेसे आपके ट्रेडिंग बिलेस में आगर काउंट हो अकाउंट एक्टिविट हो गया है तो वह एक्टिविट में आकर काउंट हो जाएगा और आप यहाँ पर अपने फ्रेंड का नेम से अपने फ्रेंड को सर्च भी कर सकते हैं और अगर आप नीची दिए गए लिंग पे क्लिक करके 5 पेसा एप में अपना डीमेड दो हजार रुपे का आपको टो ब्रांड वाउचर मिलता है यानि यह आपके सामने कुछ यहां पर शो हो रहे हैं इनमें आप इन वाउचर को यूज कर सकते हैं और इन वाउचर का एक्सपाइट टैम होता है 25 दिन का तो इस तरह से आप 5 पैसा एप से रेफ और एंड अरन करते हैं तो यहां पर आपको दिखाए जाएगी हिस्ट्री अगर आप स्क्रीन पर देखेंगे मैंने इस एप से एक लाग से भी ज्यादा रुपे कमाएं सिर्फ रेफ और करके जो कि मैंने सब आपके सामने यहां पर शो कर दिये हैं यह इस एप का पेमिट प्रूफ है जो कर दी जाएंगे 24 गंटे के अंदर तो दोस्तों इस तरह से आप 5 पेसा एप से रेफर करकर पेसे कमा सकते हैं और काफ़ी ज्यादा आप यहां पर अर्निंग कर सकते हैं अगर आप कोई रेफर एंड अर्न करने के लिए एप ढून रहे हैं जहां पर आपको रेफर का नहीं करानी है तो अब बात कर लेते हैं इस एक के यहां पर जानकारी होनी चाहिए इस एक से आपको पेकन ना है एक साल का यहां पर 300 रुपे तो अब मैंने आपको इस वीडियो में 5 पेसा एक के बारे में complete जानकारी दे दी है अगर आपका अभी भी कोई सवाल है तो आप इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरू करें साथ इस ब्लाइकन को जोड़ दबाएं ताकि हमारी आने वाली हर नहीं वीडियो की नॉट्फिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुचे और अभी तक आपने टेलिग्राम चैनल को जोइ कर लीजिए तो चली दोस्तों मिलते हैं फिर आपसे नेक्स्ट वीडियो में जब तक के लिए जय हिंद